हेलो फ्रेंड्स, हमारे free kundli reading में ये मेरा चौथा वीडियो है। ये मेरा चौथा वीडियो फ्री कुंडली चार्ट है जो मैं आप लोगों के बीच में डाल रहा हूँ। तो इस चार्ट को रीड करूँगा मैं। रीड करने से पहले आप लोगों को बोल देता हूँ कि अगर आप लोगों को भी अपनी free kundli reading करवानी है तो आप फिफ्थ ऑफ जुलाई से पहले पहले अपनी पर्सनल डिटेल्स मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में होगा, उस डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे अपने पर्सनल डिटेल्स फॉरवर्ड कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी पर्सनल kundli reading दो क्वेश्चनों के साथ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। सिलेक्टेड लोगों को मैं ये ये kundli reading होती है, सबके लिए मैं फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं दे पाऊँगा, लेकिन सब कुछ सिलेक्टेड लोगों के लिए ये kundli reading मैं फ्री ऑफ कॉस्ट करूँगा। तो उन लोगों को जो जो लोग ये फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल करना चाहते हैं वो आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके डिटेल भेज दीजिए। और जिन लोगों ने भेज दिया है और उनकी kundli reading अभी तक नहीं कर पाया हूँ मैं, रियली सॉरी, बट मेरे पास बहुत सारी कुंडली आई थी तो इसलिए मेरी रीडिंग मैं सबकी नहीं कर पाया। सिलेक्शन हुई है, उसमें से कुछ लोगों की मैं रीडिंग कर रहा हूँ। आप लोगों की भी मैं चाहूँगा जी कि रीडिंग करूँ, तो उसके लिए मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपने व्हाट्सएप नंबर से, जिससे आपने पहले भेजा था मेरे डिस्क्रिप्शन में, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे, डिस्क्रिप्शन वाले नंबर पे, उस पर सिर्फ रिपीट लिख के और फिफ्थ ऑफ जुलाई लिख के भेज दीजिए। फिफ्थ ऑफ जुलाई से पहले पहले जिन जिन का सिलेक्ट होगा उसमें आपका भी मैं सिलेक्ट करके आपकी पर्सनल रीडिंग प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करना करिएगा, आप सभी को रिक्वेस्ट है, और वीडियोस को लाइक करिए, जब आपको पसंद आए तो बिल्कुल लाइक करिए। मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करूँगा। अब बात आ जाते हैं कि रीडिंग किसकी हो रही है। ये मिस्टर कल्याण की कुंडली है। कल्याण जी अभी 27 इयर्स प्लस हैं, मतलब इनकी अभी 28 साल की उम्र है और इनकी पर्सनल रीडिंग हो रही है। ये कुंभ राशि के हैं, एक्वेरियस असेंडेंट के हैं, जिनके शनि उसी के घर पे रेट्रोग्रेड होके बैठा हुआ है, जो कि डिले करवाता है, काफ़ी डिले करवाता है, लेकिन अच्छा है। शनि फर्स्ट हाउस में बैठना एक्वेरियस लगन में अच्छी बात है। इनके अभी महादशा चल रही है जुपिटर की, 2032 तक महादशा चलेगी जुपिटर की। केतु की दशा चल रही है, अंतरदशा चल रही है जुपिटर के अंदर, दिसंबर तक चलेगी 2023 की, उसके बाद वीनस की चलेगी 2026 तक। इनके दो सवाल हैं कल्याण जी, आपके दो सवाल हैं। आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी और पैसा कैसा रहेगा। आपने डायरेक्टली मुझसे ये पूछा है कि मैं billionaire बन पाऊँगा कि नहीं बन पाऊँगा। आपके इसी सवाल की वजह से मैंने आपकी कुंडली को सिलेक्ट किया है, आप ये जान लीजिए, क्योंकि जब आपने मुझसे ये पूछा था तो मुझे थोड़ी सी हंसी आई थी, तो मुझे पसंद आया ये सवाल थोड़ा सा, जी कि लोग सोचते हैं जी कि ओहो आप आप ओवर कॉन्फिडेंस है या आप ऐसे कैसे पूछ मतलब बोल रहे हैं, बट आप अपने दिल की बात बिल्कुल मुंह पे पूछ दिए, तो आ, मुझे अच्छा लगा आपने पूछा। Sometimes people can behave like, मतलब आप थोड़े से स्टूपिड बिहेव कर सकते हैं, बिकॉज आप अगर अपनी दिल की बात सोच के कर रहे हैं तो थोड़ा स्टूपिड भी हो जाए तो कोई क्या फ़र्क पड़ता है, आप अपना दिल का पूछ रहे हैं। तो आ, मुझे हंसी आई आपकी बात पे और मैंने उसी टाइम पे सोच लिया था कि मैं आपकी चार्ट रीडिंग ज़रूर करूँगा और आपके सवाल का जवाब ज़रूर दूंगा। बाकी बात यह है कल्याण जी, अगर आप billionaire बनने का सपना देख रहे हैं और free of cost chart reading करवा रहे हैं तो आपने अपनी ज़िंदगी में एक सबक तो सीख लिया जी कि पैसा बचाते कैसे हैं, राइट। अब कमाने की बात आती है तो उसके रिगार्डिंग मैं चार्ट में आपको बताऊंगा। आपने एक असूल billionaire बनने का सीख लिया है या पैसे वाले बनने का सीख लिया है। कल्याण जी, आपके सवालों से मुझे थोड़ा सा आप रश में लगे। आपने billionaire पूछा तो billionaire सवाल जो शब्द है ये इंग्लिश डिक्शनरी से, मतलब यू मोस्टली अमेरिकन यूज़ करते हैं, यू यूरोप और अमेरिका में यूज़ होता है। तो बिलियन billionaire, आपने billionaire पूछा तो billionaire के आगे डॉलर नहीं पूछा या रुपीज़ नहीं पूछा, तो हालांकि उससे फ़र्क भी नहीं पड़ता। आ, लेकिन ये है कि अगर आप billionaire बनना चाहते हैं तो डॉलर में बनना चाहते हैं तो कम से कम आठ से दस हज़ार करोड़ होने चाहिए, और रुपीज़ में बनना चाहते हैं तो सौ करोड़ में बन जाएंगे आप, राइट। तो रियलिटी में फ़र्क आ जाता है और वही फ़र्क कल्याण जी मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वही फ़र्क चार्ट में भी आ जाता है, ठीक है। चार्ट और इंसान का फ़र्क, एक ही चार्ट का इंसान billionaire डॉलर में भी हो सकता है और एक ही चार्ट का वही इंसान billionaire रुपीस में भी हो सकता है। ये पर्स चार्ट के ऊपर नहीं है, ये आपकी पर्सनल एबिलिटी के ऊपर होता है जी कि आप billionaire बन सकते हैं कि नहीं बन सकते। सवाल अब खड़ा होता है जी कि हाँ, चार्ट क्या सपोर्ट नहीं करता, बिना चार्ट के सपोर्ट के क्या कोई पैसे वाला हो सकता है? जी नहीं, बिल्कुल आप पैसा कमा सकते हैं अपनी ज़िंदगी में, लेकिन बहुत पैसा कमाने के लिए हर चीज़ का सपोर्ट होना ज़रूरी होता है और वो चार्ट से हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं। बट आपको मैं एक एडवाइस दूंगा कि ज़िंदगी में पैसा कमाना ही सब कुछ नहीं होता है, और भी चीज़ें होती हैं ज़िंदगी में। बहरहाल वो तो आप अच्छा बेहतर समझेंगे अपनी पर्सनल लाइफ को लेके। लेकिन एक चीज़ ये है कि अगर आप पैसा अपनी कुंडली में देखना चाहें तो मैं ये बोलूँगा जी कि आपकी कुंडली में कई सारी पॉजिटिव साइंस है। सबसे पहले एक जो नेगेटिव है उसके बारे में बोल देता हूँ। अभी आपकी अंतर्दशा में केतु चल रहा है, जुपिटर में केतु चल रहा है। एक साल के लिए थोड़ा सा सावधान रहिएगा, आपको लॉस हो सकता है और लॉस वो आपको क्या बोलते हैं, आपकी मेहनत करने के बावजूद भी आपको लॉस देगा। तो हो सकता है कि आपको लॉस हो कहीं पे, आप मेहनत करें लेकिन फिर भी आपको लॉस हो, तो वो आपको केतु को समझाने की कोशिश कर रहा है। आपके चार्ट में पॉजिटिव बहुत सारी चीज़ें हैं। शनि अपने ही घर में बैठा हुआ है और एक्वेरियस लगन में बैठा हुआ शनि काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है।
पैसे के रिगार्डिंग आपने सवाल पैसे के लिए पूछा है तो मैं प्रेजेंटली पैसे के ही बारे में बात करूंगा। तो एक, एक सबसे बड़ा पॉजिटिव शनि का हो गया। दूसरा सबसे बड़ा पॉजिटिव ये हो गया जी कि वीनस आपके लगन में, एक्वेरियस लगन में वीनस योगकारक प्लैनेट होता है और अपने ही घर में राहु के साथ बैठा है, जो कि Rahu is not uncomfortable with Venus और वीनस भी राहु के साथ अनकंफर्टेबल नहीं है। 2023 के बाद आपका वीनस लगेगा तो आपकी किसका, आपके भाग्य के स्थान पर बैठा हुआ मालिक, आप भाग्य का ही मालिक और कन्वीनियंस के मालिक की दशा चलेगी और आपके आय के और आपके फिक्स्ड एसेट के, जमा के, जमा पैसे के मालिक के अंत महादशा में अंतर्दशा चलेगी वीनस की। हालांकि जुपिटर और वीनस की बनती नहीं है, लेकिन यहाँ पे दोनों को अच्छे घर मिले हुए हैं और दोनों अच्छे पोजीशन में बैठे हैं, तो मैं इसको उतना 90% पॉजिटिव ही मानूंगा, 10% नेगेटिव मानूंगा। आपने मुझसे वेल्थ के बारे में पूछा है कल्याण जी, हेल्थ के बारे में नहीं पूछा, तो मैंने आपको हेल्थ के बारे में मैं आपको सवाल के जवाब नहीं दे रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ वेल्थ के बारे में सवाल के, वेल्थ के रिगार्डिंग सवाल के जवाब दे रहा हूँ। आपके पर्सनल रिलेशनशिप के बारे में नहीं पूछा आपने, मैं उसके सवाल के जवाब नहीं दे रहा हूँ। जब नहीं दे रहा हूँ तो समझ लीजिए इसके जवाब आपको ढूंढने खुद पड़ेंगे, या किसी जो भी है आप खुद ढूंढ लीजिए। जिसकी किसी की मदद चाहिए तो किसी और की मदद से ढूंढे, या पर्सनल रीडिंग करवानी हो तो पूछ लीजिएगा। लेकिन एट प्रेजेंटली आपने वेल्थ के रिगार्डिंग पूछा है तो वेल्थ के रिगार्डिंग भाग्य के स्थान का मालिक अगर भाग्य के स्थान में बैठा और कन्वीनियंस का मालिक भाग्य, भाग्य के स्थान में बैठा तो ऑब्वियसली अंतर्दशा बहुत अच्छी चलेगी। जुपिटर और मंगल की जो जोड़ी है यहाँ पे वो भी बहुत अच्छी है, क्योंकि जुपिटर यहाँ पे कर-, कर्मेश होके और हार्ड वर्क, सॉरी यहाँ कर्मेश होके और हार्ड वर्किंग के थ्रू, स्ट्रगल के थ्रू आपको बेनिफिट देने की पूरी कोशिश कर रहा है। और जुपिटर मंगल के, मंगल यहाँ बैठे जुपिटर के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन बना रहा है। अगर आप अपनी मेहनत करेंगे तो आप अच्छा कमाई कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। करोड़पति बनने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें होती हैं और आपके पास वो सारी चीज़ें हैं। चौथी जो इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आता है जी कि आपका मरकरी और सूर्य दोनों आठवें घर में बैठा है और अष्टमेश अष्टमेश के घर में बैठा है, तो सडन गेन कराने का काम मरकरी करेगा। यहाँ पे सूर्य सप्तमेश होके अष्टमेश बैठा हुआ है, तो आपके फाइनेंशियल बेनिफिट्स आपकी वाइफ के थ्रू भी मिलेंगे। आपके वाइफ की एंसेस्टर प्रॉपर्टीज़ या उनके उनके फिक्स एसेट से आपको बेनिफिट मिलेगा। सूर्य आपके एसेट्स को देख रहा है यहाँ बैठे हुए, तो उनसे आपके एसेट बनने के बहुत अच्छे चांसेस बन जाते हैं। आप एक लीडरशिप रोल पे आ जाते हैं जो आप, आपके आजू बाजू वाले लोग आपसे काफ़ी ज़्यादा चापलूस होते हैं, आपको काफ़ी, या तो आपको मैं ये वर्ड चापलूस इस्तेमाल नहीं करूँ, आपको काफ़ी आपको काफ़ी दिखाते हैं जी कि वो काफ़ी आपके ऊपर भरोसा करते हैं या आपसे इम्प्रेस्ड हैं और उस और कुछ होते भी हैं, तो आपकी अपने सर्कल में काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट बनी हुई रहती है। तो सूर्य ये काम करवाता है, लेकिन सडन लॉस के भी काम करवा सकता है, तो थोड़े से बच के रहिएगा। केतु की ये जो दशा चल रही है इसमें आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो इस ये एक साल आपको थोड़ा सा संभल के चलने की कोशिश कीजिएगा। मून सिक्स्थ हाउस का ऑनर होके फिफ्थ हाउस में बैठा हुआ, ये भी कुछ खास अच्छा नहीं है। हाँ, सिक्स्थ हाउस की दिक्कतें ख़त्म कर देता है, लेकिन फिफ्थ हाउस में बैठ के कुछ कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट कर देता है। क्रिएटिव राइटिंग और इंटेलिजेंसिया आपकी अच्छी होगी, लेकिन यहाँ पे मून थोड़ा मन, मन को वॉलेटाइल भी करेगा, आपके लक को भी थोड़ा वॉलेटाइल करेगा। अब बात ये आ जाती है जी कि आपने मुझसे पूछा था जी कि क्या आप, मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ और आप जो पैसा कमाते हो वो आप ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट में करते हैं। ये साल थोड़ा सा संभल के करिएगा, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन उसमें भी लॉस होने के चांसेस हैं। ओवरऑल अगर चार्ट को देखा जाए तो एक दो तीन चार, ये चार जो पॉइंट्स है, ये जो दो कंजंक्शन और ये आपके एसेंडेंट का जो खुद के घर पे बैठना है, ये आपको बहुत लकी बना देता है और इस इस लक के थ्रू आपको बहुत बेनिफिट्स मिलेंगे। आप अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं या मीडियम टर्म इन्वेस्टमेंट करते हैं और उसमें अगर आपको शॉर्ट टर्म गेन हो जाता है तो उसमें कोई हैरानी की बात नहीं होगी। राहु जब वीनस की दशा चलेगी, राहु का साथ में बैठना बहुत अच्छा रहेगा, वो उस चीज़ को एक्सेल करेगा। और जब राहु की खुद की दशा चलेगी तब भी अंतरदशा चलेगी, तब भी वो काफ़ी एक्सेल करेगा। सवाल सिर्फ इतना आ जाता है कि आपका पैसा आपको कहाँ लगाना चाहिए। मैं आपको ये बोलूँगा जी कि आपके चार्ट में आप अगर ट्रेडिंग करते हैं तो आपकी ट्रेडिंग की चार्ट, वैसे भी एक्वेरियस लगन के लोग मोस्टली ट्रेडिंग करना जानते हैं, तो अब उसमें सक्सेसफुल हो पाते नहीं पाते, अब वो उनकी किस्मत की बात होती है, प्लैनेट्स की बात होती है। आपके प्लैनेट्स 80% बहुत अच्छे हैं, आप बहुत अच्छे प्लैनेट्स लेके बैठे हुए हैं और इस प्लैनेट्स को लेकर आपको 80 टू 80 प्रॉफिट 20 का लॉस का हिसाब किताब होगा। सवाल सिर्फ इतना है जी कि जब आप 80% प्रॉफिट कर रहे हैं, 80% टाइम की बात कर रहा हूँ मैं, पैसे की नहीं बात कर रहा, 80% टाइम में जब आपको प्रॉफिट हो रहा है तो आप कितना पैसा लगा रहे हैं, और जब 20% टाइम में आपको लॉस हो रहा है तो आप कितना पैसा लगा रहे हैं, क्योंकि सडन लॉस होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाते हैं कभी-कभी, क्योंकि यहाँ पे बैठा हुआ सन और मरकरी हमेशा प्रॉफिट दे ऐसी कोई गारंटी नहीं देता, लेकिन देगा ज़रूर देगा, सडन गेन ज़रूर देगा, पैसे की कमी नहीं रखेगा, लेकिन प्रॉब्लम्स देगा। तो मैं आपको एडवाइस ये दूंगा जी कि एफ एन क्यू, आप जब ट्रेडिंग पे हैं तो आपको पता है फ्यूचर ऑप्शंस और एफ एन क्यू होता है, उसमें मिनिमम ट्रेडिंग करने की कोशिश कर, मिनिमम ट्रेडिंग करने की कोशिश करिए, क्योंकि उसमें अगर आप ट्रेड करेंगे तो आपको लॉस होने के चांसेस हैं, क्योंकि यहाँ पे मून बैठा हुआ वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा तो हो सकता है आपको उसमें लॉस हो। तो आप थोड़ा सा स्टेबल अगर बिजनेस अगर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म, शॉर्ट टर्म मतलब इंट्राडे मत करिए, मतलब एक दिन के अंदर अगर आप ट्रेडिंग का प्रॉफिट कमाने का सोच रहे हैं तो उसको थोड़ा सा अवॉइड करिए। आप थोड़ा सेटल इन होके, आपके पास एसेट्स हैं तो एसेट्स से सेटल इन होके आप ट्रेड करने की कोशिश करिए। मैं फिर से बता रहा हूँ जी कि आपका मैंने यहाँ पे सिर्फ फाइनेंशियल सवालों का जवाब दिया है, जो कि आपका दूसरा सवाल था। billionaire होने के लिए कल्याण जी, आपका नाम कल्याण है, तो सोचिए जी कि आपका नाम कल्याण क्यों दिया गया है। कल्याण करने के लिए जिसका नाम कल्याण है उसे कुछ काम अच्छे करने पड़ेंगे ना, तो कुछ अच्छे कर्म करिए, आपको उसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अच्छे कर्म सेल्फलेस होके करिए, सेल्फिश होके मत करिए, सेल्फलेस होके करिए तो और अच्छे इनाम मिलेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि जब आप billionaire बनने का सपना देखते हैं तो सबसे पहला पॉइंट ऑफ व्यू है, जो billionaire बनने का सपना होता है ना, उसकी दिमागी हालात कैसे हैं, वो पर्सनैलिटी कैसा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। शनि की अभी आपकी दशा आई नहीं है, शनि ने आपको अभी तक कुछ खास सिखाया नहीं है, तो जब वो सिखाएगा उसके बाद मैं आपसे आप मैं सोचूंगा जी कि आप उसके उसकी दशा अगर आप काटें या उसके बीच उसकी दशा में हो तो मुझे उम्मीद रहेगी जी कि आपको ज़िंदगी में काफ़ी कुछ और एक्स्ट्रा समझने को मिलेगा, क्योंकि वो एक तरीके से एकाकीपन लाता है शनि यहाँ पे बैठ के। जुपिटर की दशा में आपको कई सारी चीज़ों को ज्ञान मिला है, नॉलेज मिला है और उससे आपको फ़ायदा मिला है, लेकिन शनि की दशा से ही आप समझ पाएंगे जी कि ये जो billionaire का सवाल आप मुझसे पूछ रहे हैं, क्या ये कितना सही है या गलत है। बाकी मुझसे आपने जब सवाल पूछा है तो मैं आपके ऊपर नहीं डालूंगा, मैं आपको सिर्फ इतने जवाब देता हूं कि आप अपनी पर्सनैलिटी को पूछिए। जब आप दस हज़ार की हैसियत रखते हैं, जब दस लाख की हैसियत रखते हैं, दस करोड़ की हैसियत रखते हैं या दस हज़ार करोड़ की हैसियत रखते हैं, इन सारे सिचुएशन में आप अपनी पर्सनैलिटी कहाँ खड़ी करते हैं। अगर आपकी पर्सनैलिटी इन सारे सिचुएशन में सेम है तो आपको सक्सेस मिलने में कोई नहीं रोक सकता। अगर आपकी पर्सनैलिटी और आपके बिहेवियर में पैसे के हिसाब से चेंज आता चला जा रहा है तो आपको बाद में प्रॉब्लम होगी। हर किसी को होती है, आपकी मैं अकेले की बात नहीं कर रहा, हर किसी को होती है। सिर्फ पैसा कमाना इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, उसको किस तरीके से अपनी पर्सनैलिटी पे अफेक्ट ना दिलाना और दूसरों के अपने पैसे से दूस-, दूसरों को जितना या अपनी मेहनत से दूसरों को जितना हो सके उतना हेल्प करने से आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। सैटर्न यही आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है। पीस ऑफ माइंड आपको तभी मिलेगा।
अब पहला सवाल ये आता है जी कि आपने दूसरे सवाल का मैंने आपको जवाब दे दिया है, अगर आप सेटिस्फाई हैं तो ठीक है, अगर आगे बाकी आगे और कुछ पूछना हो तो आप पर्सनल रीडिंग से मुझ-, मुझसे पूछ सकते हैं। आगे बढ़ता हूँ, मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग बात करता हूँ। मैरिड लाइफ में आपको कॉम्प्लिकेशंस है। पहला कॉम्प्लिकेशन ये है जी कि सेवेंथ हाउस का लॉर्ड एट्थ हाउस में जाके बैठ गया और एट्थ हाउस के साथ बैठ गया, तो चांसेस ये हैं जी कि आपकी वाइफ के हेल्थ खास अच्छा नहीं है, वो दिमाग से थोड़ी गुस्सैल हैं, उनका दिमाग काफ़ी गुस्सा और उनके वर्डिंग गुस्से में काफ़ी ज़्यादा कैलकुलेटिव हो जाते हैं और थोड़ा सा हो सकता है जी कि सेल्फ सेंटर्ड वर्डिंग हो जाते हैं, जिससे आपको अफेक्ट पड़ता है। अगर पहली बात ये भी है कि मैरिड लाइफ कैसी है, आपने पूछा है मुझसे, ये नहीं, मुझे नहीं बताया जी कि आप मैरिड हैं कि नहीं हैं। अगर आप मैरिड हैं तो ये है, अगर अगर नहीं है तो मैं आपको ये एडवाइस दूंगा जी कि मैरिड कोई किसी से भी प्यार करें तो मतलब शादी करें तो प्यार, उससे प्यार हो तभी करें और हंड्रेड परसेंट प्यार हो तभी करें, कोई और रीज़न से मत करिएगा, तो ये आपको बेनिफिट देगा। ये सन आपको जो भी नेगेटिव इफेक्ट्स है उससे आपको बचा के निकालेगा। दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू है, शनि आपके पहले घर में बैठा हुआ है और सातवें घर को दृष्टि दे रहा है, इसी कारण की वजह से हो सक आपके चांसेस लव मैरिज के ज़्यादा अच्छे बन जाते हैं और सेकेंडली आपका क्या बोलते हैं आउट ऑफ कास्ट मैरिज के चांसेस अच्छे बन जाते हैं। तो अगर आप मैरिड हैं, आउट ऑफ कास्ट मैरिज क्या है या आपने अपनी पसंद से मैरिज शादी करी है तो काफ़ी हद तक आपका मैरिड लाइफ अच्छा रहेगा। सवाल एक और आता है कि मैरिड लाइफ कैसा रहेगा के साथ साथ कितना रहेगा। ये शनि यहाँ बैठे हुए आपको बहुत सारा ज्ञान देगा जब उसकी दशा आएगी तो। अभी उसकी दशा है नहीं, जैसे जुपिटर की बत्तीस तक दशा चल रही है तो बत्तीस और अभी आप चल रहे हैं twenty seven plus twenty eight चल रहा है। हाँ, मंगल की भी दशा चल रही है, थोड़ा संभल के रहिएगा, हो सकता है लॉस हो, लेकिन अगर बाई चांस मंगल अपने पे आ गया तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट करा देगा आपकी, आपकी बर्थ, जब तक आपके नेक्स्ट आपका बर्थ डेट नहीं आता तो। केतु यहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ें आपको हो सकता है जी कि आपके पर्सनल लाइफ को लेके सिखा रहा हो, एकाकीपन ला रहा हो, सिंगलहुड आपको लाने की को आपकी फीलिंग ला रहा हो और आप उसमें इंडल्ज हो भी रहे होंगे। तो मैं आपको ये एडवाइस दूंगा जी कि मैरिड लाइफ आपका जो है वो आपके हाथ में है, आपके खुद के हाथ में है। आप चूज़ करिए कि आप अपनी मैरिड लाइफ में कैसे रहना चाहते हैं, क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी से काफ़ी लोग या तो आपका पैसा या आपको देख के आपसे फ़ायदा उठाने के लिए आ सकते हैं और वो लोग जब आएंगे तो आपकी पर्सनल लाइफ को अफेक्ट करके जाएंगे। तो अपने पर्सनल लाइफ को ठीक रखने के लिए आपको खुद को कंट्रोल रखना पड़ेगा। और एक पॉइंट आएगा जब सैटर्न आपको खुद को अकेला महसूस करने की, आपको अकेला फील करवाएगा। जब आप वो फील करेंगे तब भी आपके मैरिड लाइफ पे आपको प्रॉब्लम आने के चांसेस हैं। तो इन सब चीज़ों का सॉल्यूशन कीजिएगा, सैटर्न का सॉल्यूशन कीजिएगा।
दूसरा पॉइंट ये है कि एक्सेप्ट करके चलिए ज़िंदगी में कि शादी हो या ना हो, ज़िंदगी में जब आप पैदा हुए हैं अकेले ही हुए हैं और जाएंगे भी तो अकेले ही जाएंगे। तो सौ के बीच के क्राउड में भी अगर आप अकेला फील कर रहे हैं कभी, आज अगर ना भी कर रहे हो तो फ्यूचर में अगर कर रहे हो तो ये फील करिएगा जी कि टॉप, अगर टॉप पे पहुंचना है, ये आपने अपनी ज़िंदगी का टारगेट बनाया है, जब आपने पूछा है जी कि मैं billionaire बनूंगा कि नहीं बनूंगा, तो टॉप का आदमी हमेशा अकेला होता है, उसके साथ में शायद ही कोई ज़्यादा लोग खड़े होते हैं। तो अपने आप को उस तरीके का बनाने, अगर आपका इंटरेस्ट ये है तो अपने आप को उस तरीके का बनाने का कोशिश करिए। और इवन मैरिड रहते हुए भी आदमी खुद को एक पॉइंट ऑफ व्यू खुश खुद को खुश रखने का कोशिश करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब बात बचती है कि ओवरऑल आपके चार्ट काफ़ी पॉजिटिव है, कई सारे पॉइंट्स है जो मैं आपके साथ पर्सनली डिस्कस कर सकता था, बट आपने free of free chart reading की बात बोली है तो मैं आपको फ्री chat reading के रिगार्डिंग इसमें बात कर रहा हूँ। अपने फादर के हेल्थ को फिर भी मैं बता देता हूँ, अपने फादर के हेल्थ का ध्यान रखिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा। Thank you.